जाविर भाई के साथ हो अपने स्केट फार्म का नाम क्या है लेकिन माशालला काफी अच्छे गोड़े आ गए तीन गोड़े होगे सारे ट्रेन होने के लिए आए जाविर भाई यह आप देख सकते गोड़े को नाल पेना रहे इनको फेरियर बोलते हैं जो गोड़े को नार पहला नेका काम करते हैं इनके बारे में हम पूरी डीटेल्स पूछेंगे उनके बात को लेकिन पहले हम प्रोसेस देख ले किस तरह से पहना आते हैं आपका नाम मौसिन भाई मौसिन भाई सेयद मौसिन रही कहां से आप मैं हास्वड के पास गाव हैं अंबेठा अंबेठा कितने साल से करते हो यह तक्रीब दो साल से थोड़ा जोड़ से बोलना माइक नहीं यूज किया कि क करते हूं कि यहां जतने जानों पहचान करते हूं कि अज़़ाया फैदा रहता है इज न मंलोगों बताएंगे इंशालों यह जो होता है इसमे नमी ज्यादा जाती नमी आने के वज़ए से केल लगाते हैं तो इसके दिवाल है बराबर मस्ते से जाधा कुछ नहीं है लेकिन यह यह वह फ्यूंट हो हुआ कि अच्छी ठंडी वाली अच्छी बोलेंगी यह से नाल बंदी में यह प्रोबलम रहेती है इसे लिए गरम नाल बंदी का तो यह पहले जो अभी काटे हो उसके खर काटे हैं अभी नाल बिठाएंगे हैं कि यह देख रहे हैं हम जब ठंडी नाल बंदी अच्छी होती है तो फिर आम क्यूं गरम करके लागा है जादिर भाई के घोड़े के पैर में थोड़ी प्रोब्लम थी अच्छा वो पुरा दिन गिले में और गिले में रहता है उसको तोड़ा कादू में उसमें रहता था इसलिए उसकी वाल दिवा करने के लिए फिर वापस इसको चेंज करेंगे उसके खर कंप्लिट हो जाएगे मध्यूट हो जाएगे उसकी लगा जाएगे यह जैसे पहले हम देख सकते हैं यह नाल लगा रहे हैं कितना टाइम जाता है मुश्यूंब एक गोड़े में कम से कम एक देड़ गंटा जाता ह सब्सक्राइब करना चाल बाइब बाइब कॉन्सी नसल का गोड़ा है यह जिन्दी गोड़ा है अभी हमारे आज दूर सब्सक्राइब करने में माशाला बहुत अच्छी ट्रेडिंग करते गोड़ों की अब मुश्यूंब क्या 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 थे ले तो वह बिठा जिए नाल अभी के फाइनल नेल को काटेंगे नेल काटेंगे करेंगे इदर आजए इदर आजए इदर नज़र आए इदर आए बस बेटा बास और टेक्निकली काम है जसते हैं जाए गोड़ों को आदत हो जाती हैा इसन दे मौते समंझते बाते हैं इसे बग्छा मैंं आप एक चलए कि बाते मानता है आप ने अच्छे इनके बेहनों भी अच्छे ट्रेना रिशा हूं और बस अबस पुए है अगर आपको वीडियो देखकर गुलाएंगे कहीं पर तो चाहेंगे आप इंशाला दिखेंगे ट्राइए करेंगे यहां काम अगर निपट पाए तो मैं जा जा शकिंगे तो जाएंगे यहां का काम तो आप काज निपड़ जाएगा वीडियो में एक दोर इसके बाद कर रहा है अच्छा एरिया की बाद है तो अब ही तो हमारे यहां काफी रेस वगेरा चल लुगों में गोडों का इतना ज्यादा क्रेश बना हुआ है गोडों का फेस था है और रहेगा रहेगा वह बिल्कुल रहेगा यह पहले जो था कि लोगों को क्रेश तो था लेकित इतना गोडों को शौफ नहीं किया जा था इस वज़े से क्रेश जादा सबने दिखाई पूरा है क्या चीज़ का ध्यान रखना है मौसिन भाए इसको हो युझ पडंदी आया छाने के बाद कभ सवरी कर सकते यह की पर तुरहन कर सकते हैं और ऊसको कुछ मत्ला में फिर देने मेंकि यानि कँछ देना पड़े घरी यह नाल बंदी तो हो गई, अभी क्या है इसकी जो यह जो ड्राइने से, यहां के बड़े बोड़े पहले यह जो हता है, अरेंडी का दिल, दिवेल, वो जादा दर यूज करते हैं, उससे यह जो दिवाल है उसने नमी बनी रहती है, उके, सुखा नहीं पड़ते हैं, सुखा प्रिकेट के अंदर हूफ ओईल मिलते हैं, इसके, बराबर, जो हूफ को सही करते हैं, बराबर, यह सुख चीज है, यह जाबे बाई, इसी वज़ए से इंगे, गोड़े के पेर सही अच्छे है, बराबर, यह हो गया काम, पूरा, यह कंपलेक, बरबूरे, बोल हो गया है, अब बिल्कुल सही गोल रिंदम सही बैड़ी है पूरा इसका काम खतम होगी ओके चलिए तो ये था पूरा एक प्रोसेस मौसिन भाई की तरफ से जो अगर किसी को भी करवाना हो आप ये वीडियो देख रहे हो मसिन भाई जो है मौसिन भाई कौन सा जिला लगता है आपका हा ये पुराना वाला नाल है जिसको अभी चेंग्स कर दिया है बाशला जाविर बाई कितने गोड़े कर लिया हमने मतलब तीन हो गए ना इसके साथ तीन हो गया है और गोड़े रखेंगे हम फाम पर ट्रेनिंगे लिए क्यों इसमें से को एक जाता है तो रखेंगे कुछ फ यह अपना वाला जिसका भी नाल गया यह कुछ दिन ट्रेडिंग के लिए आये हो है माशाला यह कौन सी नसल में जाविर में यह वाला यह कुछ दिन पहर अपने यह रेस हुई थी तो अपता कोई गोड़ा कया था रेस में रेस नहीं थी मनरं अजण हो था अच्छा तो मसिन भाई ठेनाई मेरे गोड़े के पैर खराब हो थे थोड़े बराबर चुन नहीं बेज़तain है इसलिए हमने वेजा नहीं था मसिन भाई भिया हुए थे कच अच्छा कली आए कली आ होगा 60 और उसके अब जाएगा लेकिन नीचे नहीं जाएगा गोड़ा मासालला बहुत खुशुरत है चलने में कितने ट्रेन करने में कितना दिन लेते हो एक गोड़ा अगर समझ लो के बहुत जिद्धी वाला गोड़ा है तो भी मैक्सिमम कितना तो टाइम निकाल देता है क और अच्छे से उसकी केर करता है तो ज्यादा तर टाइम नहीं लगता है लेकिन फिर भी अगर किसी को आपके पास रखना है के ट्रेनिंग के लिए तो कितने दिन लेता है महीना भी लगता है अगर शुरू से स्टार्ट करना है गोड़े को पहले से अगर बच्चा उसको करना है महीना देड़ महीना निकल जाता है जार्ज रहेगा चार्ज जैसे कुछ पक्का नहीं बोल सकते आपने बोला जी जैसा गोड़ा ऐसी बात होती है चलिए तो आप जाविर भाई को कॉंटेक्क कर सकते में नंबर स्क्रीन पर जो है जाविर बगा दूँगा और मौस नाल नहीं मारते क्यों विए या पता नहीं लेकिन कोई मारता नहीं है जिसको नाल करवाना हो और जिसको अपना गोड़ा जो है ट्रेन करवाना हो तो जाविर बाई का कॉंटेक्क कर सकते माशाला जाविर भाई इसमें काफी माहरत हासिल किया हो है और इसको भी वीडियो पसंद आए लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें चलिए इस वीडियो को मिया कतम करेंगे थैंक्यू सुमा जाविर भी हम एक दिन गोड़ों को निकालेंगे जब इस तिन वीडियो शूट करेंगे इंशाल्ला जैसे ट्रेनिंग के रेडियो संदे को अगर आपको पास टाइम हो तो आपको निकालेंगे इंशाल्ला यह संदे को जाईरुए थोड़ा बाहर है हम कुछ बगरों का शूट के लिए लेकिन उसके बाद जब भी रहेगा तो इंशाल्ला जाएंगे वहां पर 27 नवंबर 27 नवंबर 27 नवंबर को है जिसको जाना है लवाचा पूरा एंटर्टेन्मेंट फेर जैसा रहता है है वहां पर जिसको भी इंटरेस्ट हो वहां पर जाये सारे गोड़ा हैंगे ओके चलिए ठीक है जाविर भाई इस वीडियो को फिलाल हम खतम करेंगे यह तिकाना दा किस तरह से गरम करके नाल को बिठाया जाता चलिए थैंक्यू सो मच